नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके ही चैनल ग्रीन ट्रेडर में एक बार फिर से। एंड एक्सट्रीमली सॉरी गाइस, मैं बहुत लेट हो गया हूँ। अभी जस्ट BANKNIFTY nifty का एनालिसिस करके डाला है और ये डेटा का ज़रूरी इसलिए है क्योंकि डेटा में बहुत चेंजेस हैं और काफ़ी बड़े चेंजेस हैं, ठीक है। तो इसके वीडियो बनाने का मुझे लगा मुझे ज़रूर बताना चाहिए आपको। तो आइए फटाफट रात को ग्यारह बजे मैं फटाफट इसका आपको एनालिसिस कर दूँ, डिकोड करने की कोशिश करता हूँ। और व्यू रहेगा अक्टूबर मंथ के लिए, जो चार पाँच दिन बचे हैं उसके लिए, सॉरी चार दिन। क्लाइंट स्टॉक फ्यूचर ठीक ठाक वॉल्यूम में बाई किया है, इंडेक्स फ्यूचर भी अच्छी खासी वॉल्यूम में बाई किया है। इंडेक्स कॉल, अरे भैया one lakh seventy seven thousand contract buy कर किया है, पुट ज़बरदस्त राइटिंग में की हुई है। इतनी वॉल्यूम में बुलिशनेस क्लाइंट के कॉन्ट्रैक्ट की आज एनएससी ने जो स्टेटमेंट निकाली है, मतलब हैवी बाइंग, यहाँ से 300-400 पॉइंट की तेज़ी तो मिनिमम क्लाइंट का ये डेटा दिखा रहा है कि भाई होनी चाहिए जिस हिसाब से बाइंग करके गए। एफ आईज़ को देखें, वॉल्यूम इतनी बड़ी नहीं है बट हर साइड से बेयरिश हुए हैं। स्पेशली स्टॉक फ्यूचर डेटा मेरे लिए काफ़ी अहमियत रखता है एफ आईज़ का, स्टॉक फ्यूचर की सेलिंग का। इंडेक्स फ्यूचर भी अच्छी खासी क्वांटिटी में निकाले हैं, twenty seven thousand contract. Call थोड़ी बहुत निकाली है, पुट ठीक ठाक बाई की है। तो क्लाइंट जितनी वॉल्यूम नहीं है पर टोटली डेटा बेयरिश है, ठीक है। नेट बेसिस पे भी देखेंगे, प्रोज को देखें तो कॉल की भरपूर राइटिंग, जो यहाँ पे कॉल की बाइंग हुई है, टोटल सप्लाई प्रोज ने की है और ये कल ही के लिए है बस। ये जो यहाँ पे कॉल की राइटिंग, वहाँ कॉल की बाइंग है, कल ही के लिए है। बाकी इंडेक्स की पुट प्रोज ने भी बाई की है। तो स्मार्ट मनी तो मार्केट को यहाँ से बेयरिश दिख रहा है, कम से कम 100 से 150 पॉइंट कल के लिए मार्केट गिरना चाहिए। ये डेटा को जो मैं देख के देख पा रहा हूँ, ठीक है। आ जाइए, चलिए, ये तो फिर शगुन देने वाली पार्टी है। हम आते हैं नेट बेसिस पे, जो असल मुद्दा है अपना, ये यहाँ पे जो आपको बीच में दिखेगा, मैं थोड़ा सा अच्छे से समझाने की कोशिश करता हूँ। सबसे पहले तो थैंक यू, ये जो ट्विटर पे आईडी है विश करके, ये अपलोड करते हैं डेली डेटा को। And then thank you to Mayuresh sir, वो हमारे ग्रुप में डेली इस डेटा को पोस्ट करते हैं और मैं उन्हीं की देख के वीडियो बनाता हूँ जब भी मुझे लगता है मुझे बनानी चाहिए। चलिए आइए शुरू करते हैं। यहाँ पे क्लाइंट जो है मुर्गा जिसको हम बोलते हैं, जो लुटता है, उसके कॉन्ट्रैक्ट बढ़ के हो गए fifty one thousand and D Is हल्के फुल्के कर करके धीरे धीरे आंखों ही आंखों में रन चुनाने वाली कार्रवाई होती है ना जो क्रिकेट में, ऐसी इन्होंने धीरे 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 eighty two thousand contract negative हो गए हैं सरप्राइजिंगली। एंड क्या कहते हैं, एकदम से, ठीक है, अपने देसी लैंग्वेज में कहते हैं एकदम चाणचक। तो ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी सिक्स, अब ये एकदम से नेगेटिव हो गए हैं, माइनस नाइन वन नाइन। और यहाँ से तो देखा जाए तो बेयरिश दिख रहा है भैया मार्केट। इंडेक्स फ्यूचर कंक्लूजन निकल रहा है भैया बेयरिश। अब आ जाइए कॉल की तरफ। कॉल यार ये एकदम से वन एट्टी सिक्स, काफ़ी हैवी क्वांटिटी है, ठीक है, 186। इसी के अगेंस्ट में एफ आईज ने अपनी कॉल की बाइंग को घटाया है 99 से 86, एंड उससे पिछले दिन को भी क-, अ, अगर तुलना करें उसकी 90 से 86। तो और ये भैया बहुत कॉल को राइट करके बैठ गए हैं pros minus two seventy four. तो वो इन केस अगर मार्केट ऊपर जाता है इनकी चड्डी उतरेगी इनकी। और कॉल की जो राइटिंग है ये मैक भैया three fifty, eighteen thousand four hundred, eighteen thousand three hundred की भी होगी जो प्रोज ने कर रखी होगी, यहाँ जो दिख रही है ये तो मैं क्लियर देख के बता सकता हूँ। और ये कल के लिए ही है, ठीक है, मंथली एक्सपायरी के लिए। चलिए नीचे आते हैं। ये फिर से पुट राइटिंग ज़बरदस्त ज़बरदस्त पुट राइटिंग है और बहुत बड़ा चारा रखा है खाना खाने के लिए, ठीक है, बहुत बड़ा चारा रखा है। जैसे दो तीन हिरन बाँध दिए हैं शेर के लिए, भाई आजा खा ले। Minus three lakh forty six thousand की पुट राइटिंग, उसी के अगेंस्ट में एफ आई ने अपने कॉन्ट्रैक्ट बढ़ाए हैं पुट की बाइंग में। एंड नीचे की तीनों पार्टी जिसको हम स्मार्ट मनी कहते हैं वो पुट बाई करके बैठा है, रिटेलर कॉल की राइट करके बैठा हुआ है, सॉरी पुट को राइट करके बैठा हुआ है, मतलब पूरी तेजी में। और ये put writing eighteen thousand and eighteen thousand one hundred के कॉन्ट्रैक्ट की होगी, इन्हीं दो लेवल की होगी मैक्सिमम। चलिए नीचे की तरफ आ जाएं। जो सबसे मेन डेटा, डेटा रहता है मेरे लिए वो रहता है स्टॉक का future. Stock future eleven lakh fifty one thousand. दोस्तों अगर यहाँ से मार्केट हज़ार से डेढ़ हज़ार दो हज़ार पॉइंट अगर किस गिर जाए एक महीना दो महीना तीन महीना में, रिटेलर खून के आंसू रोने वाला है, ठीक है। डिलीवरी की तो मैं बात ही नहीं कर रहा हूँ। आप स्टॉक फ्यूचर के कॉन्ट्रैक्ट देखो one lakh fifty one thousand, तो आप सोच लो डिलीवरी में, अरे आप डेटा निकाल के देखना सीडीएसएल का, लास्ट ईयर मार्च 2020 के बाद जितने लोग स्टॉक मार्केट में घुसे हैं इंडियन स्टॉक मार्केट में, इतने लोग उससे पहले 2000 से मिला के 2020 तक नहीं थे। इतने अकाउंट खुल के लोग उसमें घुस गए और लोग पैसा बना के बैठे हुए हैं, ठीक है। तो जिस दिन मार्केट गिरा ना, ये लोग रोने वाले हैं। क्यों? क्योंकि इन्होंने गिरावट नहीं देखी, इन्होंने मंदी नहीं देखी। अब मेरा इतना बोलने का मतलब ये नहीं कि कल ही ऐसा हो जाएगा, बट ये जो डेटा दिखा रहा है, ठीक है, F I minus twenty thousand contract ये सेलिंग में आ गए हैं और धीरे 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 प्रोज ने भी अपना घटाया है। तो लेवल्स पे ही ध्यान रखिए दोस्तों। बस फंडामेंटली जो मैं मार्केट को देख के आपको बताना चाहता हूँ, रिटेलर बहुत तेजी में है, डिलीवरिंग में भी, स्टॉक के फ्यूचर में भी। तो इन केस अगर मार्केट गिरता है तो रिटेलर ही लूटेगा, ठीक है, इन केस अगर मार्केट गिरता है तो मार्केट गिरने के लिए सबसे पहले उसको कहाँ से हमें पता लगेगा, 17,800 का लेवल टूटना चाहिए नीचे की तरफ, क्लोजिंग आनी चाहिए। और ये डेटा को देख के, जो ये डेटा है, ठीक है भाई, कल 100 से 150 पॉइंट तो मार्केट गिरना चाहिए पहली बात इस डेटा के हिसाब से। पर उसको प्ले कैसे करें, 115, ठीक है, ये टूटे तब आप नीचे की तरफ प्ले करिए। इन केस 18,115 सलामत रहता है, कोई सेलिंग नहीं है। फिर ये गाजर दिखाई गई है आपको, इसका कोई मतलब नहीं है इस डेटा का, ठीक है। कल एक्सपायरी हो जाने दीजिए, फिर जो नेट बेसिस पे निकल के आएगा उसको कंक्लूड करने की कोशिश करेंगे। एक्सपायरी की वजह से काफ़ी चेंजेस हैं, काफ़ी वॉल्यूम में प्रोज एंड क्या कहते हैं क्लाइंट ने पार्टिसिपेट किया है, ठीक है। ये देखिए काफ़ी वॉल्यूम में किया है। तो कल जब एक्सपायरी होगी, इसमें से कुछ कॉल एक्सपायर होंगे, कुछ पुट एक्सपायर होंगी, तो वो जो निकल के आएगा वो निचोड़ होगा। वो हमको नवंबर मंथ की जो शुरुआत होने वाली है, नवंबर सीरीज़ की, उसकी मार्केट की दिशा तय करेगा। मेरा व्यू फ़िलहाल मार्केट में 17,800 आना चाहिए अगले 5 से 10 दिन के अंदर अंदर आना चाहिए, ठीक है। एंड I am quite, मतलब काफ़ी विश्वास है मुझे कि आ जाएगा। चलिए, ये डेटा था, आपको बताना था। इसको प्ले तभी करना है, बेरिश डेटा इसमें कोई डाउट नहीं है एज पर स्मार्ट मनी, पर इसको प्ले तभी करना है जब nifty 18,000, आ, क्या कहते हैं 115 के नीचे ट्रेड करना शुरू करे, नीचे के लिए प्ले करिए। और BANKNIFTY 40,800 को तोड़ के नीचे ट्रेड करे तब इसको प्ले करिए। और अगर 40,500 को भी तोड़ देता है तो 14,300 200 के लेवल भी दिखाएगा BANKNIFTY आपको। चलिए, thank you very much.